हाई मैं परिशान आप सभी का अपने यूटूब चैनल एक्वीटीर कमुडिटी में स्वागत करता हूं तो आज मैं आपको इस वीडियों बताना जा रहा हूं कि कैसे आप अपने लिए परफेक्ट इंट्री पॉइंट फाइंट कर सकते हैं एकजिट पॉइंट कर सकते हैं आप अपने लिए टागेट पैस फाइंड कर सकते हैं और स्टॉप लॉस फाइंड कर सकते हैं कहां पे आपको बाई करना है कहां पे आपका टागेट पैस रहेगा कहां पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा यह आपको गिलर कट मिल जाएगा और कैसे मिलेगा यह मैं आपको इस वीडियों बताने जा रहा हूं और मैं आपको इस वीडियों बताऊंगा trend line के basis पे अगर आप सही तरीके से trend line ड्रॉ कर लेते हैं तो आप अपने लिए perfect entry point यानि कहां पे buy करना वो आप identify कर पाएंगे और उसका accuracy level भी high होगा और वहाँ पे आपको एकदम clear cut target price में मिलेगा multiple target price आपको मिलेगा और नीचे में आपको एक perfect stop loss में मिलेगा जिसके hit होने के chances बहुत कम रहते हैं तो चलिए सीखते हैं कि कैसे हम trend line के basis पे अपने लिए perfect entry point, exit point और stop loss find कर सकते हैं तो यह आपको simple topic लग रहा होगा लेकिन यह बहुत difficult होता अगर आप stock market में जाके execution का काम करते हैं तो इसको execute करना बहुत मुस्किल है बताना बहुत आसान है लेकिन execute करना बहुत मुस्किल है तो हम यहाँ पे सारा कुछ आपको बताएंगे इसको कैसे identify कर सकते हैं उसको लेके execution तक सारा कुछ आपको detail से बताने जा रहे हैं तो आप इस वीडियो में last तक बने रहे हैं और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe जोड़ किजे और bell icon को जोड़ दबा दिजे क्योंकि इस तरह के informative वीडियो हम regular basis पे आपके लिए लाते रहते हैं और यह वीडियो आपको miss नहीं करना है तो चलिए start करते हैं तो यहाँ पर हम चार्ट पे आते हैं और यह आपका HDFC Life का daily chart है देख सकते हैं daily chart है अब यहाँ पे हम trend line draw करेंगे और जैसे trend line draw करेंगे आपको chart पे magic दिखेगा हमें clear cut क्या मिलेगा stop loss मिलेगा entry point यहाँ पे buy करना वो मिलेगा और कहां पे हमार target price होगा वो भी यहाँ पे हमें clear cut मिल जाएगा तो यहाँ पे क्या करना देखिए बस आपको chart को observe करना और यहाँ पे थुरा आपको deep study करना सबसे बहले यहाँ पे high बंद रहा है यहाँ पे high बंद रहा है ऐसे ही आपका lower high pattern का formation हो रहा है तो यहाँ पे क्या करेंगे इन सब point को join करते हुए एक यहाँ पे हम trend line करेंगे देखिए हमारा एक trend line रहा हो गया अब यहाँ पे हम rough trend line रहा है मैं आपको perfect trend line इसके बाद ड्रॉआ करके बताऊंगा एकदम static neat and clean यहाँ पे थोड़ा सा gathering हो सकता है लेकिन इसके बाद मैं आपको perfect जैसे trend line ड्रॉआ करते हैं वह मैं आपको ड्रॉआ करके अब क्या हुआ अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे एक parallel channel का formation हमें होता हुआ देखेगा जहाँ पे इस highest point इस highest point इन सब को जोइन करते हुए एक हम line ड्रॉआ करेंगा और यहाँ पे आपका parallel channel का formation होगा तो आपको थोड़ा सा visualization भी अपना improve करना होगा तब जाके आप सट एक trend line ड्रॉआ कर सकते हैं देखें यहाँ पे हम कैसे विजुलाइज कर रहे हैं तो यहाँ पे हम एक trend line ड्रॉआ कर रहे हैं अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ नीचे आपका एक perfect parallel channel का formation हो गया अब यहाँ पे देखिए हमने क्या किया सब को join करते हुए trend line ड्रॉआ किया ले trend line ड्रॉआ किया हमें perfect entry point बिल गया अब यहाँ पे हम एक और trend line ड्रॉआ करेंग देख सकते हैं एक यहाँ पे resistance line बना यहाँ पे बना अब इन सब को join करते हुए एक straight line यहाँ पे हम ड्रॉआ करते हैं अब देखिए क्या हुआ वो भी आपका same point पे जाके line मिला मतलब तीन line आपका same point पे मिला ती आपका एक magnetic point बोल सकते हैं अगर इसको break करके candle ऊपर निकलता है तो क्या होगा यहाँ पे हमारा बन जाएगा perfect entry point उसके बाद entry point बनने के से होता stop loss चाहिए होता तो इस candle जो candle breakout देगा अगर यह candle breakout दिया है इसका lowest point क्या बन जाएगा एज ऐसल इसको हम एज स्टॉप लोग सकते हैं यहाँ पर एक बार सपोर्ट बना यह हमारा क्या हो जाएगा T1 target 1 उसके बाद यह हमारा बन जाएगा target 2 उसके बाद यह सब हमारा बन जाएगा target हुई तो यहाँ पर आपको गैद्विंग लग रहा होगा अब मैं आपको clear-cut trend line ड्रॉप करके बताता हूं सेम concept के basis पे जो मैं आपको अभी explain किया हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं clear-cut आपको जो चीज मैंने बताया सारा कुछ आपको उसी के basis पे एकदम clear-cut trend line देखने को मिल रहा होगा अब यहाँ पर इसके पीछे का concept समझने कोसिस किते हैं मैं आपको यहाँ पर बता दिया कि यहाँ पर आपका lower-high pattern का formation हो रहा था उसको लेके हमने एक trend line ड्रॉप किया straight trend line है ठीक है जो कि इस वाले green candle को जाके intersect किया है और उसके बाद यह आपका parallel channel का formation हुआ है और उसके बाद यह आपका एक resistance line बना अब यहाँ पर क्या कुछ हुआ पहले देखिए प्राइस आपका यह जो line है इसके ऊपर trade कर रहा था तब यह क्या था तब यह आपका support की आपका resistance बन गया उसके बाद पहली बार यहां पर attempt लिए करने का लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया तो जैसे हमें यह पॉइंट मिला यहां पर हम क्या करेंगे एक straight line करेंगे और यह हमारा एक line बन जाएगा तो इसको हमने कैसे क्लियर समझ में आ गया अब यहां पर क्या कुछ ह हुआ यह जो point है जहां पर multiple trend line आके मिल रहा है यह हमारा एक perfect entry point देगा अगर candle इसके उपर closing देता है या फिर इसके उपर निकलता और candle में strength देखने मिलता है ति हमें क्या देगा perfect entry point जो कि मैंने आपको already बता दिया था और उसकी बाद इस candle का lowest point जो candle breakout देगा lowest point हमारा क्या बनेगा SL बनेगा SL भी छोटा सा उसके बाद बताया था यह सपोर्ट की रूप में काम कर रहा है यह हमारा क्या बन जाएगा target one यहां पर resistance level है यह हमारा बन जाएगा target two और यहां पर एक resistance level हमारा बन जाएगा target three तो HDFC life अगर आपका यहां पर लगभग 598 पे अगर 600 उपर इस भी दिन closing दिया आप इसको आगे भी track कर सकते हो उसके बाद आपको यहां पर entry लेना और इस point को आपको stop loss की रूप में यूज करना मैं आपको point भी बता जेता हूं इस candle का जो भी lowest point है आप देख लो lowest point है 577 तो 577 का आपको stop loss यूज करना और target price आपका पहला हो जाएगा perfect entry point exit point stop loss हमने कुछ नहीं किया बस trend line draw किया और वह हमें सारा कुछ बता दिया आपको magic देखने को मिला है और automatic हमें stop loss target entry point सब कुछ मिलता गया है तो यहां पर हम एक और example के तो आपको समझाने कोसिस करेंगे अब यहां पर हम जो दूसरा example ले रहे हैं वह आपका cortex bank इसका भी केंडल में maturity ज्यादा देखने को मिलता है और वह में ज्यादा सटीक information provide करेगा अब यहां पर हमने already trend line draw कर लिया अब यहां पर क्या कुछ हुआ सबसे पहले देखिए क्या था यह आपका support की रूप में काम कर रहा था प्रैस यहां से आपका वापस लाट किया मतलब यह आप अपना डिमांड जोन यहीं सपोर्ट जोन बना लेंगे और जो भी जोन होता चाहे support जोन रिस्टेंस जोन वह आपका क्या बनता नो ट्वेडिंग जोन रहता यहां इस पार्डिकुलर में जो इतना आपका रेंज इसमें आपको क्या करना नहीं बाइंग करना नहीं नहीं लेना चाहे नीचे में आप यह सपोर्ट जोन की बात कर ले या फिर उपर में आप वेस्टेंस जोन की बात कर ले यह नहीं अगर आप डिमांड जोन की बात कर ले या फिर सप्लाई जोन की बात कर ले पहला जो डिमांड जो सपोर्ट जोन हमने ड्रा किया वो टिलर ह हो गया उसके बादिए उसके बाद क्या हुआ यहां पर आपका एक सपलाई जोन के पास आया को आए उसके बाद क्या हुआ यहीं पर लगबख एक दो, तीन एक्टेम्ट लिया है, इसको break करने का लेकिन break नहीं किया और यहीं से उपर निकला है, अभी हमारा क्या बन गया? जो हमारा stance zone था, यह हमारा बन गया, neck line, क्योंकि यहां पर एक बारा आया, यहां से नीचे गया फिर वापस यहीं पर आ गया अभी हमारा नेक लाइन बन गया अब यहां पर भी हमें perfect entry stop loss और target price कैसे मिलेगा अगर कोई भी candle इस neck line को break करके उपर निकलेगा और उपर में closing देगा तो वो क्या बन जाएगा वो हमारा बन जाएगा perfect entry point यह नहीं इसको मैं बहुत जादा होते हैं वहां पर आपको reward बहुत जादा मिलता रिस्क बहुत कम रहता उसकी बाद हमारे stop loss क्या होगा जो भी candle आपका breakout देगा यहां पर जब भी स्केंडल जो भी बनता उसको हम स्टॉप लॉप में काउंट कर सकते हैं उसकी बाद टागेट पर यहां पर देख सकते हैं चोटा सा रिश्यस्ट लॉप यहां पर इसके ऊपर निकला तो ऐसे आप अपना stop loss करके ऊपर ले जा सकते हैं और यहां पर आपको multiple target भी मिल जाएगा short term long term सब कुछ के लिए यहाँ पे आपको target मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे आपको daily chart ही इस्तमाल करना है इसका इस्तमाल आप intraday में नहीं कर सकते हैं positional trading swing trading में या फिर long term की लगर आप investment करते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे एक perfect entry point find कर सकते हैं उमीद करते हैं यहाँ पे आपको सारा कुछ clear समझ में आगिया होगा कि कैसे आप trend line draw करके chart पे अपनी लिए perfect entry point यहाँ पे buy करना है कहाँ पे stop loss होगा और कहाँ पे target price होगा वो आसानी से find कर सकते हैं बस यहाँ पे आपको थोड़ा सा चार्ट के अंदर गुसना परेगा चार्ट का जो visualization है वो थोड़ा सा improve करना परेगा और जैसे ही वो improvement आपके में आ जाएगा तो आप यह सब काम आसानी से कर सकते हैं और हमने trend line कैसे draw करना उसके उपर already बहुत सारे वीडियो बना रखें अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप i button पर click करके भी देख सकते हैं नहीं तो link वीडियो के description में भी मिल जाएगा so that's all friends वीडियो पसंद आया था प्लीज लाइक करके इनकवेज किजे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी किजे मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहिन